नमस्कार दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा newla mani के चमत्कारी फायदे के बारे में। newla mani एक ऐसी चमत्कारी मणि है, यदि मनुष्य के पास आ जाए तो दोस्तों मनुष्य वो कर सकता है जो सोच नहीं सकता। तो दोस्तों आप लोगों ने नांगमणि, मेंढक मणि के बारे में जरूर सुना होगा, लेकिन मित्रों बहुत कम लोगों ने जो है newla mani के बारे में सुना होगा। newla mani नेवले की एक चमत्कारी मणि होती है जिसके सहारे वो बहुत सारे अपने दिव्य काम को करता है। जिस प्रकार से इच्छाधारी नांग की नांग मणि होती है और मेंढक की मेंढक मणि होती है, उसी प्रकार से नेवले की newla mani होती है। यदि दोस्तों किसी को newla mani मिल जाए तो दोस्तों यकीन मानिए उसके लिए तो सोने पे सुहागा है। दोस्तों मैं अपनी इस वीडियो में आपको newla mani के चमत्कारी फायदे तो बताऊंगा, इसके जादुई तिलिस्मी प्रयोग तो बताऊंगा, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि यह कैसे प्राप्त की जाती है। तो दोस्तों जो newla mani होती है यदि किसी को प्राप्त हो जाए तो दोस्तों मनुष्य यदि नेवले मणि को धारण करता है तो दोस्तों मनुष्य जो है अपनी आंखों से, जी हाँ दोस्तों, भूतों को देख सकता है और तो और वो जमीन के अंदर गड़ा खजाना भी देख सकता है इस चमत्कारी नेवले मणि की सहायता से। क्योंकि दोस्तों इस नेवले मणि में अपार शक्ति है, अपार दिव्य चमत्कारी रहस्यमयी तांत्रिक शक्तियां हैं। दोस्तों साथ ही साथ अगर आप लोग जो है इस नेवले मणि को धारण करके कहीं पर भी जाते हैं तो आपके सारे कार्य सफल होंगे और दोस्तों आप लोग जो है हर किसी के प्रिय बन जाओगे, हर कोई आपको आदर सम्मान से देखेगा। और तो और दोस्तों आप जो है चाहें तो खजाने को आराम से इस नेवले मणि की सहायता से खोज सकते हैं। इसके द्वारा जी हाँ दोस्तों, जब आप इसको धारण कर लेंगे और दोस्तों इस मणि से आप जो है प्रार्थना करेंगे कि हे नेवले मणि, पताल में यानी धरती में कहाँ खजाना गड़ा है आप हमें दिखाइए, तो दोस्तों आपको तत्काल जो है धरती के अंदर छुपा खजाना दिख जाएगा। अगर आपको कहीं पर शंका है कि यहाँ पर जो है धन है या खजाना छुपा हुआ है तो दोस्तों आप नेवले मणि की सहायता से उसको देख सकते हैं और उसे प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप जो है भूत प्रेत को भी देख सकते हैं इसकी सहायता से। और दोस्तों यदि आप जो है नेवले मणि को धारण करते हैं तो दोस्तों आपके आसपास कभी सांप नहीं भटकेगा और ना ही सांप आपको कभी काटेगा। यदि दोस्तों आप जो है इस नेवले मणि को अपने घर में रखते हो तो दोस्तों कभी भी सर्प का भय नहीं रहता और किसी भी प्रकार के शत्रु का भय नहीं रहता। और तो और दोस्तों, अगर आप इस नेवले मणि को पानी में धो करके और उस पानी को अपने घर में छींटे मारते हैं तो दोस्तों क्या होगा कि दोस्तों आपके घर में सर्प नहीं घुसेगा। कोई भी जहरीला सर्प हो वो नहीं घुसेगा। यदि वो सर्प आपके घर में घुस जाएगा तो दोस्तों वह सांप दो भागों में फट जाएगा, यानी वो सर्प दो भागों में कट जाएगा और दोस्तों वहीं पर मर जाएगा। यह है दोस्तों इस नेवले मणि की शक्ति। नेवले मणि में अपार क्षमता है दोस्तों। इसके द्वारा दोस्तों राहु केतु, जी हाँ दोस्तों, राहु केतु, सर्प दोष आदि जो भी दोष हैं इनको शांत किया जा सकता है और समस्त ग्रहों को जो है शांत किया जा सकता है और अपने पक्ष में किया जा सकता है। इससे दोस्तों शनि और जो है राहु केतु की जो भी दोष हैं वो नहीं लगते हैं अगर आपके पास newla mani है तो। newla mani एक ऐसी चमत्कारी मणि है, इसको पहनने मात्र से दोस्तों आपके पास कभी भी, जी हाँ दोस्तों, कभी भी किसी भी प्रकार की सामग्री की कमी नहीं होगी। यदि दोस्तों आप जो है इस नेवले मणि को अपने जो है जहाँ पर खाद्य भंडार है, जहाँ खाने पीने की चीज़ें रखी हैं, खाने चीज़ें की यानी कि जो खाने पीने की जो सामग्री है वो रखी हुई हैं, तो दोस्तों अगर आप वहां जाकर के newla mani रख देंगे कभी कमी नहीं होगी, बढ़ता रहेगा चमत्कारी रूप से। और तो और दोस्तों अगर आप लोग जो है इस newla mani को अपने तिजोरी में जहां पर आप धन रखते हैं, अपनी धन सप-, धन संपदा में इस नेवले मणि को रखते हैं तो आपका धन बढ़ता चला जाता है। और तो और दोस्तों आप जो है इस newla mani से बड़ा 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 से बड़ा खजाना ढूंढ सकते हैं। जी हाँ, कहीं पर भी राजा महाराजाओं का जो है खजाना छुपा है पुराने खंडरों में या कहीं जंगलों में या फिर कहीं पहाड़ों या फिर कहीं पहाड़ों में या फिर जो है मित्रों मतलब कहीं पर भी आपको लगता है कि खजाना यहाँ छुपा हुआ है तो आप इस नेवले मणि की सहायता से उसको जो है दोस्तों फेस टू फेस देख सकते हो इसकी चमत्कारी शक्तियों के द्वारा। दोस्तों है ना कमाल की बात। और दोस्तों कई लोगों को तो विश्वास नहीं हो रहा होगा कि newla mani होती है। दोस्तों ऐसा है, इस प्रकृति में ईश्वर ने हर एक जीव को कोई ना कोई ऐसी प्राकृतिक या फिर दोस्तों कह सकते हो अदृश्य शक्ति दे रखी है जिसके माध्यम से उस जीव का निर्वाह हो सके। दोस्तों newla mani अपने आप में रहस्यों से भरी हुई मणि है। दोस्तों जिस प्रकार से सर्प की मणि होती है यानी नांग मणि होती है, मेंढक मणि होती है, उसी प्रकार से newla mani भी होती है। दोस्तों newla mani अपने आप में जो है दिव्य चमत्कारी, दिव्य चमत्कारी शक्तियों से भरी हुई होती है। यह एक जादुई और तिलस्मी मणि होती है।
साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप, जी हाँ दोस्तों, यदि आप इस नेवले मणि को धारण करते हैं तो दोस्तों आपको कोई भी ग्रह बाधा, भूत प्रेत, शत्रु परेशान नहीं करेंगे, सभी शांत रहेंगे, आपसे कोई टकराने का साहस नहीं करेगा। इतनी शक्ति होती है इस नेवले मणि में। नेवले मणि के प्रयोग से, जी हाँ दोस्तों, newla mani ke prayog से आप जो है दोस्तों वो कर सकते हैं जो आप सोच नहीं सकते, किंतु सही जानकारी होनी चाहिए तब। बहुत सारे लोगों को ये चीजें मजाक लगती हैं, क्यों? क्योंकि जिसकी जितनी बुद्धि होती है वो उतना ही सोच पाता है। इस संसार में तंत्र शक्ति की एक एक अलग ही माया जाल है। तंत्र शक्ति का माया जाल इतना अद्भुत है और इतना दिव्य है, इतना अलौकिक है कि इसको कोई काट ही नहीं सकता, इसको हर कोई समझ ही नहीं सकता। इसको समझने के लिए आपका साधक होना अति आवश्यक है। जो आम जनमानस है उसको केवल और केवल जानकारी के लिए बता रहा हूं, ठीक है। और जो साधक है उनके लिए यह जानकारी उपयोगी है। वो साधक जो है इसका, इसका लाभ ले सकते हैं, तांत्रिक लोग भी इसका लाभ ले सकते हैं। newla mani चमत्कारी शक्तियों से भरा हुआ एक ऐसा जादुई पत्थर है जिसके सामने पारस पत्थर भी फेल है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप नेवले मणि को धारण करते हैं, आपके ऊपर दोस्तों काल का प्रभाव नहीं पड़ता, आपकी आयु लंबी रहेगी, आप जवान रहोगे सदैव। जी हाँ दोस्तों, आपकी आयु एक हजार साल से ऊपर हो रहेगी या इससे ऊपर हो, होगी, लेकिन इससे नीचे नहीं रहेगी जब तक आपके पास newla mani है। newla mani के पहनने से आपके साथ ऐसे ऐसे चमत्कार होंगे, ऐसी ऐसी घटनाएं घटेंगी आप सोच नहीं सकते। ऐसी ऐसी विचित्र घटनाएं घटेंगी कि आपको लगेगा कि पता नहीं आप कौन से लोक में आ चुके हो। किंतु ध्यान रहे, इसका कभी भी गलत प्रयोग ना करें यदि किसी को प्राप्त हो जाए, अन्यथा आप इसके स्वयं भुक्तभोगी होंगे। एक चीज और ध्यान रखिएगा मित्रों, ये newla mani ये ऐसी जादुई मणि है, यह एक ऐसा चमकीला पत्थर है, यदि इसकी, जी हाँ दोस्तों, यदि इसकी शक्ति देखनी है तो दोस्तों धारण करने के बाद ही आप देख सकते हैं। आपके घर में धन की तो कभी कमी हो ही नहीं सकती दोस्तों, आपको खजाना ही खजाना मिलेगा। लेकिन दोस्तों newla mani प्राप्त कर पाना इतना आसान नहीं है, इन चमत्कारी दिव्य रत्नों को प्राप्त कर पाना इतना आसान नहीं है। इसके लिए कड़ी मेहनत और बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है दोस्तों। इसको प्राप्त करते ही मनुष्य वो कर जाता है जो आप सोच नहीं सकते। और बहुत सारे लोगों को ये चीजें गलत लगेंगी, बकवास लगेंगी, मजाक लगेगा, फालतू की चीजें लगेंगी। दोस्तों खैर उनसे तो कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि वो लोग इन सबको नहीं जानते हैं कि इसकी फिलोसॉफी क्या होती है। तंत्र सार की एक अपनी अलग दुनिया होती है और इसको समझने के लिए आपको इसके बारे में सही जानकारी होनी चाहिए। तो दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि newla mani कहाँ पाई जाती है और जो है इसको कैसे प्राप्त करें। अगली वीडियो का इंतजार करिएगा, उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि newla mani कैसे प्राप्त करें और कहां पर मिलेगी और इसका प्रयोग और कैसे कैसे कर सकते हैं। सभी चीज़ें होंगी क्लियर हमारे इस चैनल के माध्यम से। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है, ऐसी ही रहस्यमय जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे जुड़े रहें और तो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सही से और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए ताकि आप सभी हमसे जुड़ जाएं। और तो और दोस्तों, और हमारी वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। यदि आप वीडियो लाइक करेंगे तो हमारा हौसला बढ़ेगा। और मित्रों, हम अपने चैनल के माध्यम से ऐसी ही रहस्यमय जानकारी लाते रहेंगे जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको यह रहस्यमय जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।